Hello children, welcome to ASA Education. आज हम करेंगे आठवीं क्लास की हिंदी की किताब bharat ki khoj के नवे चैप्टर do prishthbhoomiyaan भारतीय और अंग्रेजी के प्रश्नों के उत्तर। तो बच्चों, कोई भी चैप्टर है उसके प्रश्न करने से पहले जो चैप्टर है आप उसको अच्छे से सुन लीजिए, ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन है वो आप बनाकर लिख सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि इस चैप्टर में कौन से क्वेश्चन हैं जो बन सकते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है, सन 1942 में जो कुछ हुआ वह क्या था? तो सन 1942 में जो कुछ हुआ वो क्या था? तो अगस्त सन 1942 में क्या हुआ था? जो भारत छोड़ो प्रस्ताव था वो पास हुआ था आधी रात को। तो अगस्त सन 1942 में जो कुछ हुआ वो आकस्मिक नहीं था, वो अचानक से नहीं हुआ था, वह तो उसकी चरम परिणति थी जो पहले से बहुत कुछ होता आ रहा था। तो जो लोग थे उनके मन में बहुत अधिक गुस्सा था अंग्रेज़ों के खिलाफ। तो सन 1942 में उन्होंने क्या किया, जो अपना गुस्सा था उसको निकाला, मतलब जो अंग्रेज़ थे उनको ललकारा कि जो भारत है उसको छोड़ दो, अब अब उनके जो अत्याचार हैं वो हम सह नहीं सकते। तो अगस्त 1942 में जो कुछ हुआ वो अचानक से नहीं हुआ था, वह तो उसकी चरम परिणति थी जो पहले से बहुत कुछ होता आ रहा था। दूसरा क्वेश्चन है, जनता का प्रदर्शन कैसा था तथा किसके विरुद्ध चलता रहा? तो जनता का जो प्रदर्शन था वो असंगठित था। हमारे देश के जो लोग थे वो संगठित नहीं थे। तो जनता का प्रदर्शन असंगठित था जिसका अंत हिंसात्मक संघर्ष में होता था। यह शक्तिशाली प्रदर्शन हथियारबंद सेनाओं के विरुद्ध भी चलता रहा। तो जो अंग्रेज लोग थे उनके पास काफ़ी हथियार भी थे और वो बहुत संगठित भी थे, लेकिन हम लोग असंगठित थे। हमारे पास ना तो हथियार थे और ना ही हमारा जो संगठन था बहुत अच्छा था। हम जब चाहे उठ जाते थे और आ, संघर्ष करना शुरू हो जाते थे। और जो इसका अंत होता था, जब इसको दबाया जाता था संघर्ष को, तो वो हिंसात्मक हो जाता था। काफ़ी मारपीट होती थी, लोगों को मारा जाता था, तो इस तरह काफ़ी हिंसात्मक हो जाता था। तो जनता का प्रदर्शन असंगठित था जिसका अंत हिंसात्मक संघर्ष में होता था। यह शक्तिशाली प्रदर्शन हथियारबंद सेनाओं के विरुद्ध भी चलता रहा। आपका अगला क्वेश्चन है, 1942 में किसने महत्वपूर्ण काम किया? तो 1942 में जो युवा पीढ़ी थी, विशेषकर विश्वविद्यालय के जो विद्यार्थी थे, उन्होंने महत्वपूर्ण काम किया था। तो सन 1942 में पूरे भारत में युवा पीढ़ी, विशेष रूप से विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों ने महत्वपूर्ण काम किया।
अगला क्वेश्चन है, अकाल के दौरान कोलकाता का क्या हाल था? जो कलकत्ता था उसका क्या हाल था? तो अकाल के दौरान कोलकाता की सड़कों पर लाशें बिछी हुई थी। वहाँ पर जो हालत थी, हालात थे बहुत ख़राब थे। तो उन दिनों कोलकाता की सड़कों पर लाशें बिछी थीं। भारत कैसा देश कहा जाता है? तो भारत को अंतर विरोधों का देश कहा जाता है। 1942 के दंगों में पुलिस और सेना की गोलाबारी से कितने लोग मरे और कितने घायल हुए? तो पुलिस की गोलाबारी से जो मरे थे लोग, सरकारी आंकड़ों के अनुसार 1028 लोग मरे थे और 3200 लोग घायल हुए थे। लेकिन जो जनता है उसने अंदाज़ा लगाया कि जो मृतकों की संख्या है, जो लोग मरे थे वो करीब पच्चीस हज़ार थे। तो इस तरह से जो सरकारी आंकड़ा है उसके अनुसार 1028 लोग मरे और 3200 लोग घायल हुए, लेकिन जनता के अंदाज के अनुसार मृतकों की संख्या पच्चीस हज़ार थी। तो ये थे कुछ अति लघु उत्तरीय प्रश्न। अब हम देखेंगे लघु उत्तरीय प्रश्न। तो सन 1942 का जो आंदोलन था वो क्या था? तो 8 अगस्त सन 1942 में जो कुछ हुआ वो अचानक से नहीं हुआ। जो पहले से चला आ रहा था, लोगों के मन में जो असंतोष था उसको उन्होंने अंतिम रूप दिया था 8 अगस्त सन 1942 को। मूल रूप से यह एक सहज आंदोलन था। पूरे भारत में 1942 ईस्वी में युवा पीढ़ी ने, विशेष रूप से विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों ने हिंसक और शांतिपूर्ण दोनों तरह की कार्रवाइयों में महत्वपूर्ण काम किया था। 1942 के दंगों में पुलिस और सेना की गोलीबारी से हजारों आदमी मरे और हजारों घायल हुए। आपका अगला क्वेश्चन है, अकाल के बारे में आप क्या जानते हैं? तो ब्रिटिश शासन के 170 वर्षों में सबसे भयंकर अकाल था ये। तो ब्रिटिश शासन जब तक रहा उसमें सबसे अधिक जो भयानक अकाल पड़ा वो था 1943 का अकाल। तो जो ये अकाल था उससे जो लोग प्रभावित हुए वो थे बंगाल, पूर्वी तथा दक्षिणी भारत के लोग। तो जो साउथ इंडिया के लोग थे वो और जो बंगाल के लोग थे वो इससे काफ़ी अधिक प्रभावित हुए। इसकी तुलना 1766 से 1770 के दौरान बंगाल और बिहार के भयंकर अकालों से की जा सकती है। तो बंगाल और बिहार के जो भयंकर अकाल थे जो कि पड़े थे 1766 से 1770 में, उसी तरह का जो ये अकाल था काफ़ी भयंकर था। इसके बाद क्या हुआ, भयंकर महामारी फैली और विशेषकर जो हैज़ा था और मलेरिया, उसकी वजह से क्या हुआ, हज़ारों की संख्या में जो लोग थे वो इसके शिकार हो गए। और जो ये अकाल था इससे पता चलता है कि जो ब्रिटिश शासन था वो कितना बदहाल था और उसकी जो बदसूरती की तस्वीर है वो हमारे सामने उभर कर आती है कि जो ब्रिटिश शासन था उसके शासनकाल में हमारे देश के जो लोग थे वो कितने बदहाल थे, कितने अधिक परेशान थे।
तो ब्रिटिश शासन के 170 वर्षों में सबसे भयंकर अकाल पड़ा। इसका प्रभाव बंगाल तथा पूर्वी और दक्षिणी भारत पर पड़ा। इसकी तुलना 1766 से 1770 के दौरान बंगाल और बिहार के भयंकर अकालों से की जा सकती है। इसके बाद भयंकर महामारी फैली, विशेषकर हैजा तथा मलेरिया। हजारों की संख्या में जो लोग थे वो इसके शिकार हो गए। इससे भारत के ब्रिटिश शासन की बदहाली और बदसूरती की तस्वीर उभर कर सामने आती है। अकाल के दौरान क्या अंतर्विरोध दिखाई दिए? तो अकाल के दौरान जो कोलकाता था वहाँ पर लाशें बिछी हुई थी एक तरफ तो, और दूसरी तरफ जो ऊंचे तबके के लोग थे, जो काफ़ी खाते पीते लोग थे, काफ़ी अमीर लोग थे, वो क्या कर रहे थे, नाच गाने और दावतों में व्यस्त थे। तो जो ऊंचे तबके के लोग थे वो विलासिता का जीवन बिता रहे थे, जबकि दूसरे लोग जो थे वो भुखमरी का शिकार थे। उनके पास दो वक्त की रोटी भी नहीं थी खाने को। तो इस तरह से जो अंतर्विरोध था वो काफ़ी दिखाई दिया। तो एक तरफ जो लोग थे वो भूखे मर रहे थे और दूसरी तरफ जो लोग थे वो दावतें कर रहे थे। तो इस तरह से जो अकाल था उसके दौरान हमें काफ़ी अंतर्विरोध दिखाई दिए। आपका अगला क्वेश्चन है, भारत में अंतर्विरोध कहाँ दिखाई देता है? जो आंतरिक विरोध है वो कहाँ दिखाई देता है? तो जो भारत है उसमें काफ़ी ज़्यादा अंतर्विरोध दिखाई देता है। मतलब ऐसा नहीं है कि हमारे देश में धनी लोग हैं खाली या निर्धन लोग हैं। तो यहाँ पर कुछ लोग हैं बहुत अधिक धनवान हैं, तो बहुत से लोग निर्धन हैं, गरीब हैं। यहाँ आधुनिकता भी है तो बहुत से लोग हैं बहुत आधुनिकता का जीवन बिताते हैं, और बहुत से लोग क्या है बहुत अधिक पिछड़े हैं, जिनको पता भी नहीं है कि देश में क्या हो रहा है या उनके पास जो सुविधाएं हैं वो बिल्कुल नहीं है। तो यहाँ आधुनिकता भी है और मध्ययुगीनता भी है। यहाँ शासक भी हैं और शासित भी हैं, ब्रिटिश हैं, भारतीय हैं। तो भारत में काफ़ी ज़्यादा अंतर्विरोध दिखाई देता है। तो इस तरह से भारत में जो अंतर्विरोध है वो काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पर बहुत से लोग धनवान हैं, बहुत से लोग गरीब हैं, यहाँ शासक भी हैं, शासित भी हैं, ब्रिटिश हैं, भारतीय हैं, बहुत से लोग आधुनिकता का जीवन बिता रहे हैं और बहुत से लोग बहुत अधिक पिछड़े हुए हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, अकाल ने क्या कर दिखाया था? तो जो अकाल पड़ा उससे कौन सी तस्वीर जो थी भारत की वो उभर कर सामने आई? क्या पता चला कि ब्रिटिश शासनकाल में जो भारत है वो कैसा है? तो अकाल ने क्या किया, ऊपर के थोड़े लोगों की खुशहाली के झीने आवरण के नीचे भारत की जो तस्वीर थी उसे उघाड़ कर रख दिया। तो लोगों को लगता था कि जो भारत के लोग हैं बहुत खुशहाल हैं ब्रिटिश शासनकाल में, लेकिन ऐसा नहीं था। जब अकाल पड़ा तो उससे पता चला कि जो भारत के लोग हैं बहुत से बहुत अधिक गरीब हैं, उनके पास खाने तक को नहीं है। तो अकाल ने ऊपर के थोड़े लोगों की खुशहाली, बहुत कम लोग थे जो खुशहाल थे, बाकी सब लोग कैसे थे, बहुत अधिक बदहाल थे, बहुत अधिक परेशान थे।
तो अकाल ने ऊपर के थोड़े लोगों की खुशहाली के झीने आवरण के नीचे भारत की जो तस्वीर थी उसे उघाड़ कर रख दिया। यह तस्वीर ब्रिटिश शासन की बदहाली और बदसूरती की तस्वीर थी। तो इससे पता चलता है कि जो ब्रिटिश शासन था उसके शासनकाल में हमारा जो देश था, हमारे देश के जो लोग थे वो कितने बदहाल थे, मतलब उनकी जो हालत थी काफ़ी बेकार थी, काफ़ी बुरी हालत में थे वो। और जो तस्वीर थी बदसूरती की, जो तस्वीर थी ब्रिटिश शासनकाल की, वो उभर कर सामने आई। तो ये थे इस चैप्टर के कुछ क्वेश्चन। तो बच्चों आप इस चैप्टर को अच्छे से समझ लीजिए और ये क्वेश्चन जो है उनको अच्छे से समझ कर याद कर लीजिए और हमारे चैनल ASA Education को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.